हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं हूं आपका अपना DR NAVNEET KALRA और आप देख रहे हैं अपना show DR NAVNEET KALRA SHOW। Delhi का रहने वाला हूं, दिल्ली की बात सुनाता हूं। क्या करूं यार, दिल भारी है, लेकिन बताना तो पड़ेगा ना दिल्ली के हालात कैसे हैं। दिल्ली के हालात अभी भी चिंताजनक हैं। कल फिर इतने ज़्यादा केसेस आए जो एक और रिकॉर्ड टूटा है। मैक्सिमम केसेस इंडिया में दिल्ली से आए हैं, सेवन पॉइंट सेवन थाउजेंड यानी सात हज़ार सात सौ के आसपास केसेस आए। कल शायद डबल सेवन का दिन था, सतहत्तर के आसपास डेथ हुई है। रिकवरी रेट अट्ठासी परसेंट है, जबकि इंडिया का रिकवरी रेट 92 से ऊपर जा चुका है। केस फैटेलिटी रेट, मृत्यु दर 1.59 के आसपास है, जबकि इंडिया की 1.48 है। तो हर मामले में इस समय दिल्ली आगे है और कोरोना कैपिटल बन चुकी है। कारण तो सबको पता है, बहुत सारे कारण हैं, एक कारण नहीं है, लेकिन अब करें क्या, बेड्स अवेलेबल नहीं हो पा रहे हैं, बहुत मुश्किल हो रही है एक एक पेशेंट को एडमिट करने के लिए, जिसको आईसीयू में रखना चाहिए उसको रूम में रख के ट्रीट कर रहे हैं। और तो चिंताजनक हालात हैं। और आप लोगों से तो सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि भाई बच के रहो, घर से जितना कोशिश करें घर से बाहर ना निकलें बिना बात के। और लॉकडाउन होगा या नहीं होगा ये तो मुझे नहीं पता, ये अब सरकारों का काम है सोचना। अ, हालात चिंताजनक है। यही सात हज़ार, साढ़े सात हज़ार रुपये अगर ये हाल है तो पंद्रह हज़ार रुपये क्या होगा मुझे नहीं पता। तो अभी सिर्फ एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि बेड्स अवेलेबल नहीं हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि अगर मुझे एक कुछ पैरामेडिकल स्टाफ मिल जाए तो शायद मैं कुछ लोगों की हेल्प कर सकता हूँ। तो पैरामेडिकल स्टाफ जिसमें कि नर्सें हों, आया हो, और चाहे वो मेल नर्स हो फीमेल नर्स हो, मुझे सिर्फ पैरामेडिकल स्टाफ चाहिए जिसकी वजह से मैं लोगों की हेल्प कर चाहूँ, हेल्प कर सकता हूँ, वर्चुअली हेल्प कर सकता हूँ, एक फ़ोन पे भी लोगों की हेल्प कर सकता हूँ, उनके घर पे रह के उनका ट्रीटमेंट कर सकता हूँ अगर बेड ना मिले, क्योंकि मैं, अ, लोगों को मरने के लिए हम नहीं छोड़ सकते, ठीक है। तो कुछ ऐसा करना पड़ेगा, कोई ऐसी टीम मैं सोचता हूँ ऐसी कोई बन जाए तो बहुत अच्छी बात है कि जिसमें मुझे कुछ पैरामेडिकल स्टाफ मिल जाए। तो प्लीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो जो नर्सिंग स्टाफ इस लड़ाई में आगे आना चाहते हों और जो डॉक्टर्स भी आगे आना चाहता हूँ, आ, चाहते हों, चाहे वो एम बी बी एस डॉक्टर हों, चाहे वो बी एम एस डॉक्टर हों या कोई भी डॉक्टर्स हों, तो अगर वो इस लड़ाई में साथ आना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे फ़ोन नंबर पे, मैं अपना फ़ोन नंबर दे रहा हूँ, वहाँ पे मुझे ज्वाइन करें। हम एक टास्क फोर्स बना, मैं एक टास्क फोर्स बनाने जा रहा हूँ कि अगर ऐसा हो कि बेड्स कम पड़ जाएं तो हम उन पेशेंट्स को घर पे कैसे मैनेज कर पाएँ, ये इसके लिए एक टास्क फोर्स बनाना चाहता हूँ। चाहे आप इसको कोविड आर्मी बोलो या कोई भी बोलो। तो मुझे चाहिए सिर्फ पेशेंट, मुझे आम लोग, अ, नहीं चाहिए आम लोग, क्योंकि फिर वो आम लोग जो आते हैं इसमें जनरल जो लोग आते हैं वो फिर अपनी बीमारियों के बारे में डिस्कशन करते हैं। मुझे चाहिए सिर्फ स्टाफ नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, आया, वार्ड बॉय, इस तरह के लोग चाहिए जो चाहते हैं कि अगर हम, मैं उनको ऐसा नहीं कि उनसे फ्री में काम कराएंगे, उनको पैसा देंगे, लेकिन अगर इन केस ऐसा होता है कि बेड शॉर्ट पड़ जाते हैं दिल्ली में, इस तरह का कोई नज़ारा पेश आता है आगे चल के, तो हमें कमर कसनी पड़ेगी कि उन पेशेंट को घर पे ट्रीटमेंट दिया जाए जो हॉस्पिटल में हम दे सकते हैं। कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, हम पेशेंट को मरने के लिए घर पे नहीं छोड़ सकते। तो अब ये भी हो सकता है सरकार कि कुछ बैंकेट हॉल या होटल्स को कोविड सेंटर बना दे, तो करना पड़ेगा, क्या करें, मजबूरी है। तो मैं अपनी तरफ से सिर्फ इतना कर सकता हूँ कि जो लोग मेरे साथ जुड़ना चाहते हों वो मेरे इस नंबर पे फ़ोन करें और सॉरी मैसेज करें व्हाट्सएप पे कि हाँ मेरी इस कोविड आर्मी का हिस्सा बनना चाहते हैं। लेकिन इसमें सिर्फ स्टाफ नर्स, सिर्फ पैरामेडिकल स्टाफ और वो लोग जो रिच लोग हैं, जो कुछ किसी की हेल्प कर सकते हैं, किसी पुअर पेशेंट की हेल्प कर सकते हैं, किसी भी तरीके से हेल्प कर सकते हैं। क्योंकि मुझे आज भी याद है मिस्टर मोहन जो नोएडा से हैं, राजेंद्र मोहन जी, आपने बहुत हेल्प करी है, आपने मुझे पल्स ऑक्सीमीटर दिलवाए लोगों को दिलवाने के लिए। तो ऐसे बड़े सारे लोग होंगे जो लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, सिर्फ वो लोग जुड़ें अपनी बीमारी के लिए, मेरे से इस नंबर पे बात ना करें, क्योंकि मैं अभी फ़िलहाल ये एक टास्क फोर्स बनाने जा रहा हूँ, ये बनाने जा रहा हूँ इमरजेंसी के लिए कि जो आगे चल के काम आएगी। तो पैरामेडिकल स्टाफ, स्टाफ नर्सें, प्लीज़ मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप करें जो मेरी इस टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि उन लोगों को अगर इन केस आगे चल के बेड नहीं मिलते, प्रॉब्लम होती है कहीं पे, तो हम उनको मैनेज घर पे कर पाएँ किसी भी तरीके से। तो ये है मेरा नंबर, नंबर मैं दे रहा हूँ। तो इस मुहिम का हिस्सा वो लोग बने जो मेडिकल लाइन से रिलेटेड हैं। बाकी लोगों को तो मैं नहीं कह रहा हूँ इसका हिस्सा बनने के लिए, क्योंकि उसमें मैं पहले भी बनाई थी एक कोविड आर्मी, तो ज़्यादातर लोग मरीज ही थे उसमें, वो अपनी बीमारियों में ही पूछते रहते थे। तो मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे चाहिए काम करने वाले लोग, ठीक है, ऐसे नहीं जो अपनी बीमारियों में, बट तुम अपनी बीमारियों में घुसे रहोगे तो मैं लोगों की क्या हेल्प, आप दूसरों की क्या हेल्प करोगे। जो पहले मैंने कोविड आर्मी बनाई थी उसमें ज़्यादातर लोग ऐसे थे जो खुद मरीज थे और बता नहीं रहे थे, वो दूसरों की हेल्प नहीं कर रहे थे, वो अपने लिए पूछ रहे थे। तो मुझे ऐसे लोग नहीं चाहिए, उनके लिए तो फिर हम हेल्प करेंगे ही बाद में, लेकिन हमें ऐसे लोग चाहिए जो paramedical staff nurse, ward boy और कुछ ऐसे लोग जो फाइनेंशियली उन लोगों की हेल्प कर पाएँ और उनमें इतनी, या फिर उनके पॉलिटिकल कनेक्शनों की वो किसी तरीके से हर तरह की हेल्प उन लोगों की कर पाएँ। किसी को ऑक्सीजन पहुंचानी है, किसी को ऐसा करना है, वैसा करना है, तो अगर कुछ ऐसे लोग हैं तो वो इस मुहिम का जिम्मा वो बन सकते हैं। पर इस मुहिम में प्लीज़ ऐसे लोग ना आएँ जो खुद अपना ट्रीटमेंट के लिए मेरे से बात करना चाहते हैं। सॉरी, मैं उनको ब्लॉक कर दूंगा। मैं पहले भी कर रहा था, मैंने कोविड आर्मी जो हमने बनाई थी डिसॉल्व करनी पड़ेगी सिर्फ इसी वजह से क्योंकि लोग सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए जुड़े थे उसमें। तो मुझे ऐसे लोग नहीं चाहिए, मैं इसीलिए बोल रहा हूँ सिर्फ मेडिकल स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ, कुछ डॉक्टर्स अगर जुड़ जाएँ तो बहुत अच्छी बात है। और हम कोशिश करेंगे जो भी स्टाफ होगा उनको फ्री में काम अगर कोई करना चाहे फ्री में तो बहुत अच्छी बात है भाई, लेकिन अगर फ्री में नहीं तो कुछ मिनिमम उनको ज़रूर दिया जाएगा। और जो भी है, अब लोग अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो वो देंगे। भाई हॉस्पिटल में तो लाखों रुपए खर्च होते हैं, अगर घर में कुछ हज़ार रुपये या कुछ थोड़े बहुत पैसे खर्च करके उनका इलाज हो जाए, इससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती। और ऐसा टाइम खुदा ना करे, ऊपर वाला ना करे, भगवान ना करे, ऐसा कोई टाइम आए कि हमें इस नौबत पे आना पड़ जाए कि बेड्स ना मिलें और कोविड सेंटर में भी बेड ना मिलें, तब ये बात है, ये सबसे आखिरी हथियार है कि जुगाड़ ट्रीटमेंट घर पे करना पड़ेगा। तो करूँगा, मेरे में जितना दम है मैं करूँगा, वर्चुअली करूँगा। यहाँ पे बैठ के मैं बाकी डॉक्टर्स को उनके साथ टीम बना के हम लोग काम कर सकते हैं। अपने अपने एरिया में डॉक्टर्स हैं, वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर चाहें तो वो पेशेंट को वर्चुअली वहाँ पे सिर्फ हमें ज़रूरत पड़ेगी स्टाफ नर्स की और वार्ड बॉय की। स्टाफ नर्स चाहिए ही होगा ज़रूर, क्योंकि घर में इंजेक्शन लगाने कौन जाएगा किसी के, किसी को इमरजेंसी है तो कौन करेगा। तो जितने भी मैक्सिमम स्टाफ नर्सेज हैं, अगर वो मेरे से जुड़ना चाहें प्लीज़ इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट करें, ये मेरा नंबर है। और थैंक यू वेरी मच आप सभी का। मैं कोशिश करूंगा इस जुगाड़ ट्रीटमेंट को, क्योंकि हम इंडियन है भाई, तो मैं भी इंडियन हूँ, तो मुझे भी पता है कि हर चीज़ का जुगाड़ होता है। रेमडेसिविर कहाँ देनी है, कैसे देनी है, मुझे सब पता है, ठीक है। तो जुगाड़ ट्रीटमेंट करना पड़ेगा आखिर में जाके। लास्ट में यही होगा कि भाई जब बेड ही नहीं है तो आप क्या करोगे। तो फिर भी सरकार कोशिश करेगी, शायद मुझे लगता है कोविड सेंटर बनाने की, जहाँ जहाँ पे भी केयर सेंटर बनाए जा सकते हैं, चाहे वो बैंकेट हॉल हों, होटल्स हों, स्कूल हों। तो यह मुझे लगता है कि शायद ऐसा होगा। लॉकडाउन तो मुझे लगता नहीं सरकार करेगी। थैंक यू वेरी मच आपका अपना DR NAVNEET KALRA, और इसी तरह से आगे चलना है और मैं मैक्सिमम जितना कर सकता हूँ करूँगा, ठीक है। थैंक यू वेरी मच आपका अपना DR NAVNEET KALRA।